हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का जो वीडियो है वो हर उस बच्चे के लिए है जो Class 10th के बोर्ड एग्जाम्स को अपीयर करने वाला है और अपने स्कोर को, अपने स्कोर्स को SOCIAL SCIENCE में एक्सेल करना चाहता है। हम इस वीडियो में आपकी मेंटरिंग और गाइडेंस पर काम करेंगे, किस तरीके से हमें अपने स्कोर्स को और बेहतरीन बनाना है। बच्चों, क्योंकि बात SOCIAL SCIENCE की हो रही है तो एग्जाम्पल भी SOCIAL SCIENCE से ही लिया जाए। 200 साल की गुलामी के बाद 1915 में महात्मा गांधी इंडिया लौटे और उन्होंने हमारी आजादी की लड़ाई को एक नया डायरेक्शन दिया अपने गाइडेंस के थ्रू। और फाइनली 1947 में वी बिकेम इंडिपेंडेंट। आजादी में एक बहुत डोमिनेटिंग रोल प्ले किया उनके गाइडेंस, उनकी मेंटरिंग ने। और उसी तरीके से हर रास्ते पर, हर पाथ पर गाइडेंस और मेंटरिंग जो है वो बहुत डोमिनेटिंग रोल प्ले करती है। और क्योंकि इस समय आपका रास्ता है 10th बोर्ड की तरफ, तो यहां पर भी सब्जेक्ट स्पेसिफिक गाइडेंस जो है वो बहुत बहुत डोमिनेटिंग रोल प्ले करेगा। तो यहां पर हम बात करेंगे SOCIAL SCIENCE में आपके स्कोर को अपलिफ्ट करने के लिए। तो चलिए आपके स्कोर्स को अपलिफ्ट करने की जर्नी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों हम बात करेंगे syllabus analysis की weightage ऑफ मार्क्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहां पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है एक्सेल करना in terms of numbers, in terms of marks. Subject के फर्स्ट डायमेंशन हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री का स्टैंडर्ड weightage 20 मार्क्स का है और इन 20 मार्क्स को स्कोर करने के लिए हमें इन 5 चैप्टर्स में एक्सेल करना होगा। ध्यान दीजिए कि इन 5 चैप्टर्स में से 2 चैप्टर्स जो है नेशनलिज्म इन यूरोप और नेशनलिज्म इन इंडिया, इनका जो एग्जामिनेशन पेपर में weightage होता है वो कंपैरेटिवली ज्यादा होता है। हम ये अनुमान लगा रहे हैं कि इनसे आपसे बहुत ज्यादा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का जो weightage है या मार्किंग है वो 5 नंबर होगी, तो इनका जो, अ, मार्किंग स्कोर होगा वो कंपैरेटिवली ज्यादा होगा। नेशनलिज्म इन इंडिया से मैप वर्क का भी कंपोनेंट बनता है, तो इसलिए इन चैप्टर्स को अगर आप बहुत थरली कर लेते हैं तो सोचिए आपका एक बहुत बड़ा पार्ट ऑफ सिलेबस जो है वो कंप्लीट होता है और फिर हम इन 3 चैप्टर्स में ग्रेजुअली आगे बढ़ सकते हैं। इसके आगे अगर हम सब्जेक्ट के दूसरे डायमेंशन ज्योग्राफी के बारे में बात करें तो ज्योग्राफी का भी स्टैंडर्ड weightage 20 मार्क्स का है और इस 20 मार्क्स के लिए हमें इन 7 चैप्टर्स में अपनी महारत हासिल करनी होगी। हमें ध्यान देना है कि resources and development, forest and wild life resources, water resources, agriculture, इन सारे चैप्टर्स में से देखिए जो रेटिंग हमने दी है ये पुराने जो एग्जामिनेशन हुए हैं या पुराने जो पेपर हुए हैं उनमें सबसे ज्यादा सवाल जिन चैप्टर्स से पूछे गए हैं उस अकॉर्डिंग हमने इस रेटिंग को तैयार किया है, ताकि आप पहले इन चैप्टर्स को प्रिपेयर कर ले और आपकी एग्जामिनेशन में आप और सक्सेस की तरफ आगे बढ़ें।
और आगे देखा जाए third dimension of the chapter को, तो हम बात करेंगे सिविक्स की। सिविक्स 20 मार्क्स अगेन, और यहाँ पर भी जो चैप्टर्स हैं we have to excel in 5 chapters. इन पांचों चैप्टर्स में से पॉलिटिकल पार्टीज जो है इसका हमने देखा है कि जो, अ, पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं या पास्ट एग्जामिनेशंस है उसमें weightage कंपैरेटिवली ज़्यादा रहा है। और ये जो है ये ईज ऑफ लर्निंग में, ईज ऑफ लर्निंग यानी कि बहुत ही आसानी से इसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम डेवलप कर जाते हैं और बहुत ही आसानी से ये पार्ट ऑफ द सब्जेक्ट, ये dimension of the subject cover हो जाता है। सिविक्स के बाद बात की जाए इकोनॉमिक्स की, इकोनॉमिक्स जो है ये 20 मार्क्स अचीव करना एक बहुत ही अच्छा टारगेट होता है क्योंकि 4 चैप्टर्स हैं, लगभग इनका weightage अप्रोक्सीमेट आसपास ही बैठता है। और हम देखते हैं कि जो बाकी के चैप्टर्स हैं डेवलपमेंट में थोड़ी सी टेक्निकलिटी आती है, लेकिन अगर बाकी चैप्टर्स देखे जाएं तो यहाँ पर ये ईज ऑफ लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही आसान चैप्टर्स हैं। आप बहुत ही अच्छे से इन चैप्टर्स को कवर कर सकते हैं और इन चैप्टर्स की मदद से अपने ओवरऑल स्कोर को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। ईज ऑफ लर्निंग जैसे मैंने बात की तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कई ऐसे चैप्टर्स हमने यहाँ पर लिस्ट आउट किए हैं, इन्हें रेटिंग दी है। ये रेटिंग आपको बहुत मदद करेगी आपके प्रेपरेशन के लिए, आपकी प्लानिंग के लिए, अपनी पढ़ाई को किस तरीके से प्लान करना है, कौन से चैप्टर्स को हमें पहले लेना है, कौन से चैप्टर्स को हम इजीली कर पाएंगे, ये सारी चीज़ें ईज ऑफ लर्निंग से आप समझ पाएंगे, राइट। और इसके मदद से आप अपनी एग्जामिनेशन में और थरली प्रिपेयर कर पाएंगे बच्चों। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है paper pattern. Paper pattern की जानकारी अगर हम ऑलरेडी रखते हैं तो ये हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक विन विन सिचुएशन होती है। हमें ऑलरेडी पेपर के पैटर्न के बारे में पता होता है तो वहां पर जो हमारा टाइम है, एग्जामिनेशन रूम में जो हमारा टाइम है वो बचता है कंपैरेटिवली। तो अगर हम paper pattern की बात करें तो आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो छह सेक्शंस में डिवाइडेड होगा। छह सेक्शंस में आपसे 37 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और पेपर में कोई भी ओवरऑल चॉइस नहीं होगी, यानी ऐसा नहीं होगा कि आपको 40 क्वेश्चंस दिए जाएं और 40 में से आपको 37 अपीयर करना होगा, नहीं, 37 क्वेश्चंस होंगे, लेकिन उन क्वेश्चंस में आपको इंटरनल चॉइस जरूर अवेलेबल होगी और आपको उन दोनों में से एक ही अपीयर करना है। सारे क्वेश्चंस अपीयर करना कंपलसरी होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। इन एडिशन हमें ये याद रहना है कि अगर किसी क्वेश्चन में कोई सेपरेट इंस्ट्रक्शन की जरूरत होगी, अगर जरूरत होगी तो वो इंस्ट्रक्शन एडिटिवली क्वेश्चन के साथ ही आपको दिए जाएंगे। बच्चों यहाँ पर हमें इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि हमें जो अपने क्वेश्चन है, अब जो क्वेश्चंस हम अपीयर करेंगे, पहली बात आप चाहें तो सेक्शन को इधर उधर कर सकते हैं, यानी अगर आपको लगता है कि टाइम बचाने के लिए, टाइम की प्लानिंग के लिए जो ज़्यादा मार्क्स वाला सेक्शन है, यानी कि जो पाँच मार्क्स वाला सेक्शन है, आप उसको सबसे पहले अपीयर करें, लेकिन सेक्शन के अंदर जो ऑर्डर ऑफ क्वेश्चंस होगा उसे ना छेड़ें। अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन में आपको कोई समस्या आ रही है तो उस क्वेश्चन की उस सेक्शन में वहां पर जगह छोड़ दीजिए और बाद में उस क्वेश्चन को अपीयर करिए। सेक्शन आप आगे पीछे कर सकते हैं, आपने सेक्शन डी पहले अपीयर कर लिया, आपने सेक्शन बी बाद में अपीयर किया, ये आप कर सकते हैं, लेकिन सेक्शन के अंदर जो क्वेश्चंस का ऑर्डर है उसे ज़रूर मेंटेन करें। कोशिश करें कि आप ब्लू और ब्लैक इंक का ही इस्तेमाल करें अपने एग्जामिनेशन को देने के लिए, अपने एग्जामिनेशन पेपर को कवर करने के लिए। ध्यान दीजिए कि अब हम सेक्शन वाइज बात करते हैं। सेक्शन ए की बात की जाए तो सबसे पहले वन टू ट्वेंटी क्वेश्चंस जो होंगे, फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस जो होंगे वो एमसीक्यूज होंगे। और बच्चों एमसीक्यूज, जैसे हम आपको यहाँ एग्जाम्पल में दिखा रहे हैं, एक जनरल एमसीक्यू है, लेकिन एमसीक्यू में बहुत सारे टाइप्स ऐड किए जा सकते हैं। एमसीक्यू फॉर्मेट में आपसे ट्रू फॉल्स पूछा जा सकता है, आपसे असर्शन रीजन पूछा जा सकता है, आपसे पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बस क्योंकि आंसर्स आपके पास ऑप्शंस में अवेलेबल होंगे तो आपके लिए ये वैरायटी होगी, यानी कि बहुत सारे टाइप के एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएंगे। एक और चीज बहुत ध्यान दीजिएगा कि जब आप आंसर शीट में अपने आंसर्स को लिख रहे हैं तो आपको ऑप्शन नंबर नहीं मेंशन करना है, आपको सही ऑप्शन, सही आंसर जो है उसे मेंशन करना है। जैसे अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, the Bhoodan Gramdan movement was initiated by whom? It was been initiated by Vinoba Bhave, who was a devout disciple of Mahatma Gandhi, right? He was a follower. तो, अ, विनोबा भावे जो है, अब यहाँ पर इस आंसर में ऑप्शन वन नहीं लिख कर आएंगे, आप सही आंसर यानी विनोबा भावे वहां पर मेंशन करेंगे, ताकि एग्जामिनर जो है, देखिए एग्जामिनर के ईज को भी हमें अपने, अ, पॉइंट ऑफ व्यू में रखना है, ताकि हमारी कॉपी में किसी भी तरीके की कोई भी, अ, चांसेस ऑफ मिस्टेक्स ना रह पाए। दूसरी तरफ दूसरे सेक्शन की बात की जाए, सेक्शन बी की, तो ये सेक्शन जो है ये नया ऐड हुआ है इस साल के एग्जामिनेशन में, ये एक नया सेक्शन ऐड हुआ है जो हम सैंपल पेपर्स जो सीबीएसई ने रिलीज किए हैं उससे एक अनुमान लगा सकते हैं कि इस सेक्शन में, इस सेक्शन में ये इंट्रोड्यूस कर रहे हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप, यानी कि टू मार्क्स के क्वेश्चंस, दो मार्क के क्वेश्चन आएंगे। Question number twenty one to question number twenty four जो होंगे वो दो मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। और ध्यान दीजिए इसमें जो आप आंसर बनाएंगे, देखिए मार्किंग को बहुत ध्यान देखिए दीजिएगा, वर्ड लिमिट को बहुत ध्यान दीजिएगा, हमें क्वालिटेटिव आंसर क्रिएट करना है, हमें क्वांटिटी में आंसर नहीं लिखना है। बहुत ज़्यादा आंसर लिखने के लिए भी हमारी मार्किंग जो है वो अफेक्ट होती है, तो हम बहुत ध्यान देंगे कि हम जो है पॉइंट वाइज अपने आंसर को फ्रेम करें, क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो मार्क्स का weightage दो है, दो मार्क्स हमें मिल रहे हैं, तो हम उसी अकॉर्डिंग दो पॉइंट का ही आंसर लिखेंगे। देखिए क्वेश्चन को देखिए, Analyze any two factors which are responsible for the Great Depression in America during 1929. तो क्वेश्चन आपसे खुद ही कह रहा है कि मुझे दो फैक्टर्स बताइए और दोनों फैक्टर्स को पॉइंट वाइज लिख दीजिए ताकि मेरे लिए आसान हो उसे समझना। एग्जामिनर के लिए, इन्विजिलेटर के लिए, चेकिंग, कॉपी चेकिंग करने वाले व्यक्ति के लिए ये चीजें बहुत आसान हो जाएं, राइट। अब हम आगे और बात करते हैं सेक्शन सी की। तो section C 25 to 29 number of question इसमें होंगे और ये जो क्वेश्चन होंगे ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे जो 3 मार्क्स कैरी कर रहा होगा। 3 मार्क्स, हमें ये ध्यान रखना है कि 60 वर्ड्स इसकी वर्ड लिमिट होगी। वर्ड लिमिट्स को हम क्रॉस नहीं करेंगे। आप जितने भी, अ, टॉपर्स हमारे रहे हैं, जितने भी बच्चों ने पास्ट एग्जामिनेशंस में बहुत अच्छा स्कोर किया है, उनके एक्सपीरियंसेस से, हमारी चीज़ों को देखने के एक्सपीरियंसेस से हम ये समझ पाए हैं कि आंसर जो है वो स्टिक टू द पॉइंट होना चाहिए। ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा एलैबोरेट करके बहुत ज़्यादा हमें नहीं लिखना है, हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन ना लिखते हुए जो मुद्दे की बात है उस मुद्दे पर स्टिक रहना है, राइट। यहाँ पर 3 मार्क्स का क्योंकि ये क्वेश्चन है तो कोशिश करिए कि 3 पॉइंट्स जो है वो इस क्वेश्चन में ऐड हो जाए। तो जैसे कि अगर क्वेश्चन है write a short note on Giuseppe Mazzini, तो गिसेपी माज़िनी कहाँ पैदा हुए थे, उन्होंने कौन सी सीक्रेट सोसाइटी एस्टैब्लिश करी, कौन सी सीक्रेट सोसाइटी के वो मेंबर थे, इस तरीके से आप इस आंसर को फ्रेम करते हुए मतलब क्वालिटेटिव चीजें डालकर इस आंसर को कंप्लीट करें और इस आंसर को भी पॉइंट्स में लिखने की कोशिश करें, राइट। अब इसके बाद अगर हम चौथे सेक्शन की बात करते हैं, सेक्शन डी की, तो question number 30 to 33, question, uh, number 30 to 33 section D का पार्ट होंगे और ये जो है ये 5 मार्क्स क्वेश्चन होंगे। देखिए बच्चों, ज्यादातर इन क्वेश्चंस में आपके पास चॉइस अवेलेबल होगी, तो आपके पास चॉइस होगी और दो क्वेश्चंस में से आपको किसी एक ही क्वेश्चन को अपीयर करना होगा। ध्यान दीजिए कि इस केस में भी वर्ड लिमिट 120 वर्ड्स है, हमें वर्ड लिमिट को क्रॉस नहीं करना है और हम जो है पॉइंट वाइज आंसर बनाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। जहां पर भी कई ऐसी जगहें होती हैं जहां पर हम बहुत ज़्यादा पॉइंट्स ऐड नहीं कर सकते, तो ऐसे केस में कुछ हाईलाइटेड वर्ड्स होते हैं जिनको आप अंडरलाइन कर सकते हो ब्लैक पेन से, पेंसिल्स की मदद से, ताकि आपका आंसर, आपकी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप देना चाह रहे हो वो कॉपी चेकर को, जो आपकी कॉपी चेक कर रहे हो, उसे बहुत ईजिली दिखाई दे, राइट। तो वो उन्हीं पॉइंट्स को, उन्हीं चीज़ों को देखते हुए एक, अ, अंदाज़ा लगा लेता है कि राइट, इस बच्चे ने जो है पूरा जो, अ, कवरेज है वो किया है और उसके बेसिस पर वो आपके मार्क्स को, आपको फुल मार्क्स देंगे, राइट। देखिए जैसे अगर हम देखें तो यहाँ पर ज़्यादातर हमारे पास चॉइसेस होगी suggest and explain any 5 measures to reform political parties. तो यहाँ पर ज़्यादातर क्वेश्चंस इस तरीके से होंगे। अब रिफॉर्मेशंस के हमारे पास बहुत सारे, अ, चैलेंजेस और रिफॉर्मेशन चैप्टर में दिए गए हैं, तो आप उन बहुत सारे रिफॉर्म्स को यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। Describe the role of political parties in India, तो यहाँ पर हम फंक्शंस की बात कर रहे हैं।
एनसीईआरटी में, हमारी टेक्स्ट बुक में कई फंक्शंस जो हैं वो मेंशन्ड हैं, तो उन फंक्शंस में से आपको पाँच फंक्शन स्पेसिफिकली, आप चाहें तो छह भी लिख लीजिए, राइट, लेकिन, लेकिन बहुत ज़्यादा इलेबोरेटिव आंसर ना डेवलप करें और इस तरीके से पॉइंट वाइज फ्रेम करते हुए अपने आंसर्स को लिखें। अब, अब जो है, अब हम सेक्शन ई की बात करेंगे और सेक्शन ई जो है वो केस बेस्ड क्वेश्चन होगा। ये बहुत interesting part of the question paper होता है, क्वेश्चन नंबर 34 टू 36, और ये 4 मार्क्स का होता है जिसमें एक स्टैंडर्ड गाइडलाइन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो स्टैंडर्ड गाइडलाइन क्या है वो हम देखते हैं। जैसे कि बच्चों ये जो एग्जर्प्ट है, ये जो पैसेज है, ये जो केस है, ये चैप्टर पावर शेयरिंग से लिया गया है। अब इस केस स्टडी पे बेस्ड आपसे कुछ सवाल पूछे जाएँगे और इन सवालों का जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल स्टैंडर्ड होगा, यानी कि पहले जो दो सवाल हैं वो 1 मार्क्स ईच होंगे और उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो 2 मार्क्स में ही आएगा, यानी कि केस बेस्ड पार्ट से आपसे 3 सवाल ही पूछे जाएँगे, 1 1 मार्क ईच और 2 मार्क्स का, राइट। तो इस तरीके के सवालों के लिए भी आप प्रिपेयर्ड रहें। आपकी यहाँ पर एनालिटिकल, थिंकिंग, लॉजिकल रीजनिंग, बहुत सारी स्किल्स, सॉफ्ट स्किल्स जो है यहाँ पर आपकी काम आएँगी और इन सॉफ्ट स्किल्स को डेवलप किया जाता है प्रैक्टिस के थ्रू। तो प्रैक्टिस करते रहिए, राइट। और देखा जाए तो अब हम बात करते हैं सेक्शन एफ की, जिसमें मैप बेस्ड क्वेश्चन होगा। मैप बेस्ड क्वेश्चन में आपकी दोनों ही स्किल्स को यहाँ पर जज किया जाएगा, एक आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्लेसेस और दूसरी लोकेशन ऑफ प्लेसेस। तो यहाँ पर क्योंकि दो, अ, डायमेंशन ऑफ द चैप्टर्स से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, पहला क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा जो हिस्ट्री से आएगा और दूसरा जो पार्ट है वो ज्योग्राफी से होगा। ज्योग्राफी से 3 मार्क्स का मैप वर्क आपसे पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपको समझ आएगा किस तरीके से लोकेशन वाली स्किल्स का इस्तेमाल होगा, किस तरीके से आइडेंटिफिकेशन वाली स्किल्स का इस्तेमाल होगा। अब जैसे अगर हम मैप में क्वेश्चन नंबर 37 का ए पार्ट यानी कि हिस्ट्री पार्ट को देखें तो हिस्ट्री पार्ट में आपको यहाँ पर एक हिंट दी गई है, राइट। ये हिंट दी गई है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन 1920 में किस जगह पर हुआ था। उसी हिंट से रिलेटेड, उसी हिंट को से रिलेटेड जगह आपको आइडेंटिफाई करनी है। जैसे कि ए ऑप्शन हमें यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है, राइट। तो हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि 1920 का कांग्रेस का सेशन कहाँ हुआ था, आपको उस जगह का नाम मेंशन करना है। सो 37 ए लिखेंगे आप और उसका, उस जगह का, उस पर्टिकुलर जगह का नाम मेंशन करेंगे। तो ये तो हो गया आइडेंटिफिकेशन वाला पार्ट। वहीं पर अगर हम ज्योग्राफी की बात करते हैं तो ज्योग्राफी में जो मैप वर्क 37 बी यानी कि जो second part of map work है, इसमें आपको, इसमें आपको इन सारी जगहों को लोकेट करना है। इन चार में से आपको किन्हीं तीन जगहों को लोकेट करना है। तो आपको Hirakud dam, Tarapur atomic power station, Noida software technology park, Kochi port, इन चारों ही ऑप्शंस में से किन्हीं तीन को मैप में लोकेट करना होगा बच्चों, राइट। अब अब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जिसमें हम बात करेंगे dos and don'ts during your examination, preparation and during the examination as well. तो अब बात की जाए सबसे पहले प्रायोरिटाइज योर सब्जेक्ट्स। देख लीजिए कि आपकी महारत हमारे सब्जेक्ट के किस डायमेंशन में हासिल है। यानी कि कुछ बच्चों के लिए हिस्ट्री बहुत इजी लगता है उन्हें, क्योंकि वो डेट्स को बहुत जल्दी प्लान कर लेते हैं, वो चीज़ों को स्टोरी के तरीके से लर्न कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ से आपको ये प्रायोरिटाइज करना होगा कि आप किस सब्जेक्ट डायमेंशन में बहुत स्ट्रांग हैं और किस डायमेंशन में आपको लगता है कि आपको ज़्यादा प्रेपरेशन की ज़रूरत है। तो जिस डायमेंशन में आपको ज़्यादा प्रेपरेशन की ज़रूरत होगी, आपको उस डायमेंशन को प्रायोरिटाइज करना होगा, उसकी तैयारी आपको पहले से करनी होगी। दूसरी चीज़, prepare according to the weightage of the chapters. ये जो weightage रेटिंग जो हमने दी थी वो इसीलिए दी थी ताकि आपकी प्रेपरेशन की जो प्लानिंग है उस प्लानिंग में वो रेटिंग आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी। Make notes of specific topics, notes ज़रूर बनाइए। देखिए एनसीईआरटी की जो स्टोरी है, सोशल साइंस आपको एक पूरी विजन, एक कहानी बता रही होती है जिससे हमारी आज की दुनिया क्रिएटेड होती है। तो हमें ये समझना है कि हर सब टॉपिक में से कुछ पॉइंट्स निकल रहे होते हैं, क्योंकि हमें पॉइंट वाइज आंसर फ्रेम करना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये होगा कि एक तो आप क्वेश्चन को थरली समझ पाए, क्वेश्चन को पढ़िए, बार-बार पढ़िए ताकि आप क्वेश्चन को थरली समझ पाए और उस क्वेश्चन में पूछे जाने वाले पॉइंट्स को स्पेसिफिकली लिख पाए ताकि आपकी आंसर क्वालिटी में हो, क्वांटिटी में ना हो। तो क्वालिटेटिव आंसर्स बनाने के लिए नोट्स मेकिंग जो है एक बहुत अच्छा तरीका होता है जिससे आपको answer making skill, soft skill ये जो है आपकी डेवलप होती है। Create a timeline of important dates. देखिए हिस्ट्री के जितने भी चैप्टर्स हैं, जैसे हम नेशनलिज्म इन यूरोप की बात करें तो ये इवेंट बाय इवेंट हो रहे हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ये इवेंट्स होते चले जा रहे हैं। तो अगर आप टाइमलाइन बना लेंगे कहीं पर भी जहां पर आप पढ़ते हैं, जो आपकी स्टडी टेबल है उसके आसपास आपने अगर एक टाइमलाइन अटैच कर दी, वो बनाकर लगा दी और आप रोज उसे देख रहे हैं, तो ऐसे भी आपका रोज हिस्ट्री का रिविजन हो रहा होता है। टाइमलाइन बहुत मदद करती है प्रेपरेशन का, एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होती है हिस्ट्री के प्रेपरेशन के लिए। Practice map work by tracing the important locations and create mind mapping. देखिए क्या होता है कि अगर नेशनलिज्म इन यूरोप पढ़ रहे हैं तो यूरोप की बहुत सारी जगहों के नाम आ रहे होते हैं, जर्मनी का नाम आ रहा है, इटली का नाम आ रहा है। अगर हमें इनके करंट लोकेशंस पता है, देखिए ये हमारे लिए वैसे भी जनरली भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि हमें जगहों के बारे में पता होना चाहिए। तो ऐसे भी आपको ये जो माइंड मैपिंग है, दिमाग में आपको मैप पे जैसे ही जगह का नाम आता है तो आपको उसकी लोकेशन समझ आ जानी चाहिए, याद होनी चाहिए। इंडियन स्टेट्स जो हैं अलग-अलग वो आपको याद होने चाहिए। तो ये माइंड मैपिंग और पर्टिकुलरली सब्जेक्ट से रिलेटेड मैप तो आपको डेवलप माइंड में ही याद होने चाहिए कि ये फलानी जगह इस जगह पर लोकेटेड है, और इससे आपका जो मैप बेस्ड पार्ट है वो बहुत आसान हो जाएगा।
लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको बिल्कुल नहीं करनी है। क्या नहीं करना है वो देखते हैं। देखिए, मगअप मत करिए, रट्टा मत मारिए, रट्टे से कुछ भी नहीं होने वाला। अल्टीमेटली हम जाकर एग्जामिनेशन हॉल में, उस माहौल में सब भूल जाते हैं। लेकिन अगर वो चीज़ हमारी कंसेप्चुअली समझी हुई होती है, मैंने कहा हिस्ट्री जो है वो अपने आप में एक कहानी है, एक ऑर्डर ऑफ इवेंट है जो हो रहा है, तो अगर आपने कहानी समझी हुई है, आपको वो कहानी याद है, तो ऐसे केस में आपके लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। दूसरी चीज़, don't learn things which are not discussed in the NCERT text books. Remember, multiple material market में अवेलेबल है हर चीज़ के लिए, लेकिन अगर हम इन सारी मल्टीप्लिटी में ही भटकते रहेंगे तो हम मूल मुद्दे से, मूल बात से कभी भी, अ, you know, अ, अट्रैक्ट नहीं हो पाएंगे, मूल चीज़ को हम कभी भी अचीव नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे केस में एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक जो है वो बहुत डोमिनेटिंग रोल प्ले करती हैं। जो चीज़ें एनसीईआरटी में दी हुई हैं वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है exam point of view से, लेकिन जो चीज़ें एनसीईआरटी में नहीं है हमें बहुत ज़्यादा बाहर के कंटेंट पे मूव नहीं करना है। अगर हम बोर्ड्स की बात कर रहे हैं तो keep in mind every question will have maximum word limit and we should not exceed it. देखिए बच्चों, हमने हमारे एक्सपीरियंस में ये देखा है और बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा होते हुए देखा है कि बच्चे कहते हैं कि मैम मैं तो बहुत लिख कर आया था लेकिन मेरे marks up to the mark नहीं आए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिखने की ज़रूरत ही नहीं थी। सोचिए, जो एग्जा-, जो चेक कर रहे हैं कॉपी, उनके पास भी एक लिमिटेड टाइम होता है, वो भी उस चीज़ को बहुत जल्दी में कर रहे होते हैं। तो क्या अगर मैं आप जल्दी में हैं, आप जल्दी किसी काम को कर रहे हैं, जल्दी में नहीं है बट पर आप किसी काम को कर रहे हैं, नेचुरली आप अपने काम को जल्दी फिनिश करना चाहते हैं, और अगर मैं आपके सामने बहुत ही लेंदी आंसर रख दूं तो आपके लिए भी वो पढ़ना थोड़ा सा, कितनी प-, कितनी आंसर शीट्स में आप उसे पढ़ोगे। इंपॉर्टेंट ये होता है कि जब चीज़ें पॉइंट वाइज होती हैं या अगर किसी केस में हम पैराग्राफ में लिख रहे हैं तो अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमने लिखी हैं, जो टेक्स्ट बुक की लैंग्वेज हमने लिखी है, कुछ वर्ड्स हमने मेंशन किए हैं, अगर उनको हम अंडरलाइन कर दें तो वो जो, अ, चेक कर रहे हैं कॉपी, उनके लिए वो आसान हो जाता है और उससे वो एक अनुमान लगा पाते हैं कि यस, आपने अपने आंसर्स में पूरे तरीके से जस्टिफिकेशन किया है, और उससे देखिएगा आपके जो, अ, मार्क्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ओवर हमें नहीं लिखना है, बियॉन्ड द लिमिट नहीं लिखना है, पॉइंट वाइज अपने आंसर को फ्रेम करें, ब्यूटीफुल आंसर, अ, फ्रेम करें, कॉपी को साफ सुथरा रखिए, नीट एंड क्लीन रखिए, ब्लू एंड ब्लैक इंक का इस्तेमाल करिए, राइट। बहुत ज़्यादा काटा पीटी मत करिए, मैप पे भी ब्लू पेन ब्लैक पेन से ज़्यादा और किसी कलर का इस्तेमाल मत करिए। इससे आप देखिएगा आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे, बहुत एक्सेल स्कोर करेंगे। ध्यान दीजिए, टेक्स्ट बुक्स जो है वो एक बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं, बहुत क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। हमारी चार टेक्स्ट बुक्स हैं, हिस्ट्री, सिविक्स, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी। इन चारों टेक्स्ट बुक्स के कंटेंट को कवर करिए, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मटेरियल की तरफ मत दौड़िए, इन्हीं से आपसे सवाल पूछे जाएंगे और इन्हीं को कंसिडर कीजिए।
और देखें तो अगर हम प्रेपरेशन की बात करते हैं तो जितने भी पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। पिछले साल के अगर आपका कोई फ्रेंड है, कोई रिलेटिव है जिनके बच्चों ने Class 10th अपीयर किया हो, राइट, तो उनसे पहले ही, क्योंकि आपको अंदाज़ा होता है कि नेक्स्ट ईयर आप भी 10th अपीयर करेंगे, तो पहले ही क्वेश्चन पेपर्स अरेंज करिए। नहीं तो मार्केट में भी जो पेपर्स हैं, सैम्पल पेपर्स हैं, इनकी मार्केट में भी अच्छी अवेलेबिलिटी होती है। मार्केट से सैम्पल पेपर्स लीजिए, पुराने पेपर्स देखिए, सैम्पल पेपर जो सीबीएसई ने इशू किया है, हर साल सीबीएसई अपना एक सैम्पल पेपर लॉन्च करती है, उस सैम्पल पेपर को देखिए और उससे प्रैक्टिस करिए। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप स्कोर करेंगे। सिर्फ आपने स्टोरी पढ़ ली, आपको कंसेप्ट समझ आ गया, उससे काम नहीं चलना है। काम चलेगा जब आप बहुत सारे क्वेश्चंस को गो थ्रू करेंगे तो आपको ये समझ आएगा कि किस क्वेश्चन में आपको क्या लिखना था। कई बार ऐसा होता है कि हमें आंसर तो आता था, लेकिन उस क्वेश्चन को पढ़ के उस समय पर हमें ये समझ नहीं आया कि इस आंसर में, इस क्वेश्चन में क्या आंसर लिखना था। तो ये चीज़ जो है, ये यहाँ पर आपको सैम्पल पेपर्स जो हैं, पुराने जो पेपर है, पास्ट ईयर पेपर्स जो हैं, ये आपकी बहुत मदद करेंगे। पास्ट ईयर पेपर्स से प्रिपेयर करने वाले बच्चों का रिजल्ट हमेशा कंपैरेटिवली बेटर रहा है उन बच्चों के जिन्होंने पेपर को बहुत थरली नहीं देखा हो। टाइम मैनेजमेंट, समय को मैनेज करके चलिए, समय को साथ में लेके चलिए। समय बहुत तेजी से भागता है, एग्जामिनेशन हॉल में वो टाइम कब निकल जाता है हमें पता नहीं चलता। और क्योंकि, क्योंकि ये एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में क्योंकि लिखना होता है, राइट, और बच्चे वैसे भी बहुत ज़्यादा अपना लिखकर बताना चाहते हैं कि मुझे ये भी आता है, मुझे ये भी आता है, ये मत कीजिएगा। एनालाइज करिए कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है और उतना ही लिखिए। और टाइम मैनेजमेंट को ध्यान दीजिए। सीबीएसई की तरफ से भी आपको पहले 15 मिनट दिए जाएंगे ताकि आप क्वेश्चन पेपर को थरली पढ़ लें। और जब आप पढ़ रहे हैं, देखिए paper pattern आपको पहले से ही अंदाजा लग चुका है, paper pattern को आप जान चुके हैं, तो ऐसे केस में जब आप क्वेश्चंस पढ़ रहे होते हैं तो ध्यान दीजिए कि आप ये डिसाइड कर ले पेपर पढ़ते वक्त कि आप कौन सा सेक्शन सबसे पहले अपीयर करने वाले हैं, कौन सा सेक्शन बाद में करेंगे, राइट। मैथ वर्क को कोशिश करिए कि आप आखिरी में करें, राइट। और सारे जो सबसे ज़्यादा, अ, नंबर वाला जो सेक्शन है, 5 मार्क्स का जो सेक्शन होता है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो है, वो पहले करिए। और बहुत छोटे से पेंसिल से पेपर, क्वेश्चन पेपर पे टिक मार दीजिए जो क्वेश्चंस आप कर चुके हैं। जिस क्वेश्चन में आपको डिफिकल्टी हो रही है उसकी जगह छोड़ दीजिए, सेक्शन में क्वेश्चंस के ऑर्डर को चेंज ना करें, राइट। तो टाइम मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। हर सेक्शन में आपको कितना एक टाइम देना है उसका अंदाजा पहले से रखिए, राइट। आपको paper pattern पता है, आपको ये पता है कि 5 मार्क्स के कितने क्वेश्चंस होंगे, 3 मार्क्स के कितने क्वेश्चंस होंगे, तो जब आपको पता है तो पहले से उस प्लानिंग को करके जाइए, क्योंकि अगर आपने अपने समय को सही इस्तेमाल किया, सही तरीके से अपनी चीज़ों को प्लान करा, पहले से प्लान गए, राइट, तो आपकी चीज़ें नेचुरली बहुत बेहतर होंगी और आपके स्कोर्स उन बेहतर चीज़ों को दर्शाएंगी। अब हम आपको, अ, answer sheet of a topper दिखाएंगे। इस आंसर शीट से आपको समझ आएगा कि किस तरीके से आपको आंसर्स जो है वो प्लान करने हैं, किस तरीके से आंसर लिखने हैं।
तो देखिए यहाँ पर जो सवाल है वो थ्री क्वासी जुडिशरी का है। थ्री क्वासी जुडिशरी यानी कि तीन लेवल ऑफ कोर्ट्स की यहाँ पे बात हो रही है, district court, state court, supreme court, right. तो यहाँ पर देखिए एक तो बुलेट्स, राइट, जो बच्चा है उसने बुलेट्स बनाए हैं। अगर आप बुलेट्स यूज करते हैं तो बुलेट्स, नहीं तो आप नंबरिंग भी कर सकते हैं। और देखिए अपने, अ, ज-, जो पॉइंट्स है उन्हें हाईलाइट करते हुए, उन्हें, उन्हें बोल्ड लेटर्स में रखते हुए अंडरलाइन करके फिर उन्होंने, अ, एक्सप्लेनेशन दिया है। तो कितना ब्रीफली उन्होंने इस थ्री मार्क्स के आंसर को, it is a three quasi judiciary, it's a three marks answer, इसको कितने प्रॉपर तरीके से इन्होंने, अ, लिखा है। वहीं पर अगर हम दूसरा क्वेश्चन देखें, यहाँ पर भी देखिए बच्चों पांच मार्क्स का क्वेश्चन है ये, चार में इन्होंने मल्टीनेशनल कंपनीज के बारे में समझा दिया है बहुत बेहतरीन तरीके से चार पॉइंट्स में, और यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट एक एग्जाम्पल के तौर पर दे दिया है। तो ऐसी कॉपीज में जो कॉपी चेक कर रहे हैं वो बहुत आसानी से कॉपी चेक कर लेते हैं, बहुत खुश होते हैं ऐसी कॉपीज को देखकर, और ऐसे बच्चों को फुल मार्क्स मिलते हैं। तो अगर आप भी फुल मार्क्स अचीव करना चाहते हैं तो आई होप आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। There is no secret to success other than well preparation. So children, do study well, do prepare yourself well, and do give your exams into a very good manner. All the best, children.